हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं कि जो आपका टर्म वन का एग्जाम जो आठ से दस दिन बाद ही आने वाला है, उसको प्रॉपर वे से कैसे एग्जाम को कंप्लीट किया जाए। क्योंकि अगर आप प्रॉपर वे से कंप्लीट नहीं करोगे तो आप जितना मार्क्स ला सकते थे उतना मार्क्स नहीं ला पाओगे। तो कुछ तो प्रॉपर वे होगा जिससे आप उस चीज को अच्छे से कंप्लीट कर सके, एग्जाम अच्छे से दे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको फाइव स्टेप बताएंगे जो एक एग्जाम को प्रॉपर वे से, मीन्स प्रॉपर फॉर्म है उस एग्जाम्स को देने का। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और हाँ, हमेशा की तरह फिफ्थ जो पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो कंप्लीट जरूर देखना। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे फर्स्ट आपको ये करना है कि जो क्वेश्चंस आप सॉल्व कर सकते हो उसको पहले कर दो। देखो यहाँ पे आपका क्या है कि हर एक जो 50 क्वेश्चंस है उसमें से आपको 40 ही सॉल्व करना है। अब होगा ये कि आपको लगेगा कि किस क्वेश्चंस को छोड़े और किस क्वेश्चंस को हम सॉल्व करें, बहुत सारा कंफ्यूजन है। हो सकता है जो क्वेश्चंस आपको थोड़ा सा मेहनत में बन जाता उसको आप छोड़ दिए, और जो क्वेश्चंस आपको ज़्यादा मेहनत में बनता उसको आप बना रहे हो बैठ करके। तो ये चीज़ें से आप कैसे बचोगे? तो देखो सबसे पहले आप क्या करना, स्टार्टिंग में ये मत ट्राई करना कि चार कौन सा क्वेश्चंस को छोड़ना है, ये स्टार्टिंग में मत ट्राई करना। क्या करो, पहले सारा क्वेश्चंस आप सॉल्व करते जाओ। अब देखो कि लास्ट में 24 क्वेश्चन है फर्स्ट सेक्शन में maths में, तो वहां पे आप क्या करो, सपोज आपने 17 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, सॉल्व करते जाओ, जो छूट रहा है उसको छोड़ते जाओ, जो सॉल्व हो रहा है उसको सॉल्व करते जाओ। अब सपोज कि आपने 17 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, अब आपको और कितने करने हैं, थ्री क्वेश्चंस। अब थ्री क्वेश्चंस कितने क्वेश्चंस में से करने, एट क्वेश्चंस में से। इतना आपको समझ में आ गया, फर्स्ट स्टेप में ये चीजें आपको कर लेना है। अब बात करें अगर सेकेंड स्टेप का, तो उस एट क्वेश्चंस में आप ट्राई करो तीन क्वेश्चंस को सेलेक्ट कर लेने का, जो आपको लगता है कि आप सॉल्व कर सकते हो उस थ्री क्वेश्चंस को ही आप क्या करो सेकेंड बार में सॉल्व कर लो। हो सकता है उसमें से कोई एक क्वेश्चन छूट जाए, थ्री में से टू सॉल्व हो रहा है, एक हो ही नहीं रहा। तो फिर आप देखो कि अब, अब आपके पास एक क्वेश्चन यहाँ बचा और फोर आप छोड़ चुके थे, फाइव क्वेश्चंस, उसमें से आप एक क्वेश्चन अच्छे से सेलेक्ट करके बना लो। बट ये सारा चीजें आपको स्पीड में करना है, बहुत ज्यादा टाइम दे करके नहीं करना है। तो ये चीजें आपको करना है। अब अगर हम बात करें थर्ड पॉइंट का, तो ट्राई करो जो भी सेक्शन आप स्टार्ट करते हो, चाहे सेक्शन ए स्टार्ट करो, बी स्टार्ट करो या सी स्टार्ट करो, उसको कंप्लीट कर ले। मीन्स कि उसका जो भी क्वेश्चन उस सेक्शन से बनाना है उसको बना ही ले। नहीं तो होगा ये कि लास्ट में आपके पास टाइम नहीं बचेगा तो फिर आपसे क्वेश्चन छूट जाएगा। तो ये चीजें ना करें कि इसमें इतना बनाए हैं, चलो सेकंड बना लेते हैं फिर उसको बनाएंगे। ट्राई करो जो भी हो सकता है उसका बेस्ट दे करके उसको फिनिश कर ले। बट हाँ, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं कि नहीं पहले हम कर लेते हैं, लास्ट में छूटा हुआ क्वेश्चंस करते हैं, वो भी आप कर सकते हैं। बट बेस्ट वे होगा क्या, एक सेक्शन को कंप्लीट कर लो। और हाँ, यहाँ पे आप ये माइंड ना लगा कि पेपर को लास्ट से स्टार्ट करते हैं। देखो लास्ट से स्टार्ट करो या फर्स्ट से स्टार्ट करो, हर एक क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का ही है, तो फिर लास्ट से स्टार्ट करने से क्या फायदा। स्टार्ट इजी से क्यों ना करें, जहां पे आपका कम मेहनत में एक मार्क्स ही तो मिलना है, तो हमेशा ट्राई करो स्टार्ट से ही करने का, ठीक है। फोर्थ पॉइंट का अगर बात करें तो देखो आपका एग्जाम जो है वो एमसीक्यू के फॉर्म में है, टाइम ऑब्वियस सी बात है थोड़ा सा कम फील हो सकता है आपको, तो इस सिचुएशंस में आपको ये करना है कि टाइम को थोड़ा सा माइंड में रखना है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना कि टाइम नहीं टाइम नहीं, टाइम रहेगा बट थोड़ा सा माइंड में रखना कि हाँ अगर 20 क्वेश्चंस हमको अप्रोक्स कितने मिनट में बनाने हैं, 40 मिनट में, तो 40 के अराउंड ही आपका टाइम लगना चाहिए, मे बी 35 से 55 तक, सॉरी 55 नहीं 45 तक, इतने टाइम में आप ट्राई करो कि वो चीज़ें फिनिश हो जाना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप 20 क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और आपका पता चला 60 मिनट से एबव लग गया, उतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका आगे जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। ये चीज़ें ध्यान रखें। और fifth point, most important point हमेशा की तरह कि ज़्यादा ओवर स्मार्ट ना बने, मीन्स कि दूसरों को बताने के चक्कर में ना रहें कि टू का फोर वन का ऐसा करके बताने के चक्कर में ना रहें, नहीं तो होगा ये कि आपका क्वेश्चंस खुद का छूट जाएगा और दूसरे को ही बताते रह जाओगे। तो कभी भी ऐसा मत करना। और हाँ, जो पूछने वाले स्टूडेंट हैं वो भी ध्यान रखें कि ज़्यादा पूछने के चक्कर में ना रहे कि हाँ दूसरे से पूछ लेंगे, कोई बताने वाला आपको नहीं रहेगा। जब तक हो सकता है कि बता रहे, हो सकता है वो गलत बता दे, तो हमेशा किसी पे ट्रस्ट नहीं करना एग्जाम में, खुद इंडिपेंडेंट होकर के जो आपको प्रॉपर आंसर लगता है उसी को खुद से ही करे और ना बताएं और ना किसी से पूछे जब तक आपका एग्जाम कंप्लीट ना हो जाए। अगर आपका एग्जाम कंप्लीट हो गया, मान लो कि फाइव से टेन मिनट आपके पास बचा हुआ है और आप अच्छे से अपना पेपर कंप्लीट कर लिए हो और आपको बताना ही है किसी को, तब बताओ। समझ में आया? तो ये चीज़ें आप माइंड में रखें। तो ये टोटल फाइव पॉइंट था जो I hope आप लोग term 1 exam में मिस्टेक नहीं करोगे। और हाँ, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या आप किसी को बताने वाले थे या किसी से पूछने वाले थे, ये चीज़ें ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए, चैनल पे नहीं हुए सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करना। चलो यार, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।